हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल है दोस्तों। कुछ ही दिन में हम मनाएंगे 1971 war की गोल्डन जुबली, यानी कि 50 साल हो जाएंगे लिबरेशन ऑफ बांग्लादेश को, और दोनों देशों में इसको बहुत ही धूमधाम से मनाया जाएगा। और इस लड़ाई में मुक्ति बाहिनी, मुक्ति जोधास जो कि बांग्लादेश की तरफ से लड़े थे, और भारतीय सेना ने जबरदस्त काम किया, और इसको लाइटनिंग कैंपेन भी कहते हैं, यानी कि जो लड़ाई 3 दिसंबर 1971 को पाकिस्तान ने स्टार्ट की, उसको 16 दिसंबर 1971 को इंडियन आर्मी ने, भारत ने उसका अंजाम दिया, जब इंस्ट्रूमेंट ऑफ सरेंडर साइन हुआ ढाका के रेस कोर्स पर।
As India and Bangladesh celebrate 50 years of the birth of Bangladesh and the defeat of Pakistan Army and Pakistan being split into two, one story of unparalleled valor stands out. A story which made Pakistan Army commanders lose their nerve and give up because they realized they had no alternative but to surrender on the 16th of December.
तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग लड़ाई है, और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद ये पहली बार है कि किसी देश ने इस प्रकार का कैंपेन किया हो जहां पर कि ऑलमोस्ट 93,000 प्रिजनर्स ऑफ वॉर लिए गए हों।
Of the Pakistan Eastern Command. Lieutenant General Jagjit Singh Arora, GOC in command of the Indian and Bangladesh forces in the Eastern Theatre, accepted the surrender.
इस प्रकार का मास सरेंडर दुनिया के इतिहास में बहुत ही कम हुआ है। So we will celebrate that, और ये बहुत ही अच्छा मौका है देश को दोबारा वो बातें याद करने के लिए। लेकिन इस लड़ाई में अगर मेरे से पूछा जाए कि सबसे ज़बरदस्त इवेंट क्या थी, सबसे ज़बरदस्त लीडरशिप किसकी थी, सबसे ज़बरदस्त एक्शन कौन सा था जिसने कि एक्चुअली इंग्लिश में कहते हैं टर्निंग the tables, यानी जिसने कि सिचुएशन बिल्कुल ही हमारे फेवर में चेंज कर दी, तो वो है क्रॉसिंग ऑफ रिवर मेघना, यानी मेघना नदी को पार करना। और इसके आर्किटेक्ट थे, इसके प्लानर, इसकी सोच बूझ रखने वाले थे lieutenant general Sagat Singh, GOC 4 corps. पहले सागत सिंह की बात करूंगा। General Sagat Singh Bikaner state forces के थे। उनके फादर ऑनरी कैप्टन थे। उनका जन्म 1919 में हुआ था। 1938 में ये फौज में भर्ती हुए स्टेट फोर्सेस में नायक के तौर पे, यानी सिपाही भर्ती हुए थे। उनका अच्छा काम देख के, क्योंकि ऑलरेडी इंटरमीडिएट पास थे, उनको बहुत जल्दी ही जमादार का रैंक दिया गया, यानी नायब सूबेदार।
सेकेंड वर्ल्ड वॉर छिड़ गया और स्टेट फोर्सेस ने भी हिस्सा लिया और सागत सिंह को भेज दिया गया मिडल ईस्ट में। वहां पर ये बहुत ही कम लोगों में से थे जिनको कि सेकेंड लेफ्टिनेंट का कमीशन दिया गया। सो ये ऑफिसर बन गए। उसके बाद सेकेंड वर्ल्ड वॉर में कई जगह लड़े, ये बड़ा अच्छा काम किया इन्होंने, स्टाफ कॉलेज क्वेटा भी किया और इनमें बहुत होनहार अफसरों में से एक थे। देश आज़ाद हो गया एंड 1949 में आज़ादी के 2 साल बाद स्टेट फोर्सेस जब मर्ज हुए तब सागत सिंह को, जब मेजर थे वो, उनको इंडियन आर्मी में कमीशन मिला और उनकी पुरानी सीनियरिटी को भी रिकग्नाइज किया गया, तो उनको पुरानी सीनियरिटी मिल गई। तो जनरल सागत सिंह जो है इंडियन आर्मी के ऑफिसर बन गए और उनको यूनिट मिल गई गोरखा राइफल्स, 3 गोरखा राइफल्स। तो इन्होंने 23 GR को कमांड किया, फिर 33 GR 2 unit command की इन्होंने। ब्रिगेड कमांड की इन्होंने 50 इंडिपेंडेंट पैरा ब्रिगेड, ये एक 1961 में। और ये अजीब बात है कि ये पहले ऐसे ऑफिसर थे नॉन पैरा ऑफिसर, ये पैरा यूनिट से नहीं थे, फिर भी इनको कमांड दी गई पैरा यूनिट की। और कमांड लेते इन्होंने अपने जंप पूरे किए और पूरी कार्रवाई करी जिससे कि वो मरून बेरे पहन सके और सही तौर पे 50 पैरा ब्रिगेड की कमांड कर सके। वहां पर इन्होंने लिबरेशन ऑफ गोवा में बहुत जबरदस्त काम किया था। इनकी ब्रिगेड के इनके अंडर जो है गोवा का लिबरेशन हुआ। तो इनमें ये लीडरशिप का एक अजीब सा नॉन कन्वेंशनल, अनप्रिडिक्टेबल मनूवर, नई सोच रखने वाले लीडर थे जनरल सागत सिंह। अब वापस क्रॉसिंग ऑफ रिवर मेघना, जो कि हुआ 9 दिसंबर से 15 दिसंबर 1971। मेघना नदी बांग्लादेश की जो 3 बड़ी नदियां हैं, ये नदी नहीं है, ये समुद्र है। ये नदी जो नैरोएस्ट है, जो जहां सबसे संकीर्ण है, वहां 4 किलोमीटर चौड़ी है और मैक्सिमम 15 किलोमीटर चौड़ी है। तो इस नदी को पार करना असंभव है। और पाकिस्तान ने डिफेंस इस प्रकार से ले रखी थी। उन्होंने पुल जो आशुगंज का पुल जो कनेक्ट करता था ईस्ट पाकिस्तान के ईस्ट को, वहां पर थी फोर कोर, उसको ब्लॉक कर दिया था। और जनरल सागत सिंह ने यह आइडिया लगा लिया था और उन्होंने जून जुलाई में ही उनके साथ जो हेलीकॉप्टर यूनिट थी उसको बोला था कि आप नाइट ट्रेनिंग की फ्लाइंग करें। और उस जमाने में सिर्फ कॉकपिट में एक लाइट होती थी, यही नाइट नेविगेशन का सिस्टम था उस जमाने के हेलीकॉप्टर्स में, जो कि Mi-4 helicopters थे। तो इन्होंने रात को ट्रेनिंग शुरू की और जब मौका आया 9 दिसंबर को जनरल सागत सिंह ने एक हेली ब्रिज बनाया गया। ये दुनिया के इतिहास में पहली बार हेलीकॉप्टर्स को या एयर पावर को इस तरीके से यूज किया गया।
Pilots ने बड़ी जबरदस्त दिलेरी दिखाई और जो हेलीकॉप्टर सिर्फ 14 जवानों को कैरी कर सकता है, उस रात को इन्होंने 23 जवान कैरी किए पर हेलीकॉप्टर। 36 घंटे के अंदर 110 सॉर्टीज इन्होंने पूरी की पूरी ब्रिगेड को जो है मेघना नदी को पार करा दिया और पाकिस्तान सख्ते में आ गया क्योंकि उनके डिफेंसेस टर्न हो गए और उनके पीछे इंडियन आर्मी पहुंच गई। उनके पास एक स्क्वाड्रन थी टैंक्स की जो कि 63 कैवलरी की थी और उस स्क्वाड्रन के स्क्वाड्रन कमांडर थे मेजर मेहता, जो बाद में लेफ्टिनेंट जनरल रैंक से शमी मेहता के नाम से लोग जानते हैं, वो कमांड कर रहे थे। ये टैंक थे PT-76। पहली बार आर्मर्ड को एम्फीबियस रोल में इस्तेमाल किया गया, यानी टैंक्स को नदी पार करने के लिए इस्तेमाल किया गया। जब ये ऑपरेशन चल रहा था, crossing of river मेघना हेली ब्रिज, उस टाइम ना तो इस फोर्स के पास आर्मर सपोर्ट था ना आर्टिलरी सपोर्ट थी, तो बहुत ही रिस्की था और हेलीकॉप्टर्स का आपस में क्रैश भी हो सकता था क्योंकि नाइट फ्लाइंग का कोई भी एवियोनिक्स में वो उस टाइम तक इतना इजाद नहीं हुआ था कि हेलीकॉप्टर्स रात को उड़ सकें और लैंड कर सकें। So this is crossing of river मेघना 9th to 15 December, जो कि आशुगंज अखौड़ा के एरिया में है और जिस ऑपरेशन के बाद जो रोड था वो ढाका के लिए खुल गया और जनरल सागत सिंह की अध्यक्षता में ये बहुत ही जबरदस्त ऑपरेशन हुआ। Indian Army can truly be proud of executing a maneuver warfare in an area which was not known, nobody knew about this, and the entire credit must go to the leadership of a great military leader, General Sagat Singh. Thank you. Jai Hind.